ओम नमः शिवाय। आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे Kanya Rashi के बारे में। आने वाले अगले दो दिन 7 और 8 अगस्त शुक्रवार व शनिवार आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। मित्रों, हमारा Rashifal चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष का समय है। इस समय में ग्रहों की स्थिति इस प्रकार बनी हुई है कि सूर्य बुध कर्क राशि में, शुक्र राहु मिथुन राशि में, बृहस्पति केतु धनु राशि में, शनि मकर राशि में, मंगल मीन राशि में और चंद्रमा मीन राशि में रहने वाले हैं। 7 तारीख शुक्रवार को चतुर्थी तिथि रहेगी। दिन में एक बजकर तैंतीस मिनट तक पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र, उसके बाद उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र प्रारंभ होगा। इस दिन चंद्रमा मीन राशि से गोचर करेंगे। दिन में बृहस्पति का नक्षत्र, दोपहर बाद शनि का नक्षत्र रहने वाला है। इस दिन का शुभ समय सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट से नौ बजकर छः मिनट तक, दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। अशुभ समय राहु काल का समय सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। इस दिन आपका स्वभाव मिलनसार रहेगा। आप अपने कार्यों के प्रति समर्पित रहेंगे। आप अनुशासन में रहना पसंद करेंगे। आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी। शिक्षा में लाभ की प्राप्ति होगी। कंसंट्रेशन बेहतर होगी। प्रेम संबंधों में भी प्यार और विश्वास बढ़ते हुए दिखाई देगा। इस दिन वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। संतान पक्ष की तरक्की इस दिन हो सकती है। बच्चों से जुड़ी समस्याएं इस दिन दूर होंगी। प्राइवेट नौकरी में करियर में आपको बेनिफिट प्राप्त होगा। पुराने अधूरे काम बनते हुए दिखाई देंगे और नए काम मिलने की भी उम्मीद होगी। गवर्नमेंट जॉब में आपको अपने कामों की सराहना मिलेगी। इस समय आपका मान सम्मान बढ़ेगा। उच्च अधिकारियों का साथ मिलेगा। नई नौकरी तलाश करने वालों को शुभ समाचार इस दिन मिल सकते हैं। आप इस दिन एग्जाम इंटरव्यू को क्लियर कर सकते हैं। व्यापार कारोबार में इस दिन आपको धन लाभ होगा। नए निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी। नए लोगों से मुलाकात, नए संबंध आपके बहुत काम आने वाले हैं। इस दिन शेयर सट्टे लॉटरी में भी आपको प्रॉफिट मिल सकता है। अचानक धन लाभ भी हो सकता है। इस दिन आपके लिए शुभ रंग पीला, शुभ अंक 3 रहेगा। उपाय के तौर पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। दिन आपके लिए अति उत्तम साबित होगा। बात करें 8 तारीख शनिवार की, इस दिन पंचमी तिथि रहेगी। दोपहर चार बजकर बारह मिनट तक उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र, उसके बाद रेवती नक्षत्र प्रारंभ होगा। इस दिन चंद्रमा मीन राशि से गोचर करेंगे। दिन में शनि का नक्षत्र, दोपहर बाद बुध का नक्षत्र रहेगा।
इस दिन का शुभ समय सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से सात बजकर छब्बीस मिनट तक रहने वाला है और ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। अशुभ समय राहुकाल का समय सुबह नौ बजकर छः मिनट से दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। इस दिन आपको अपने काम की अत्यधिक चिंता रह सकती है। बेवजह की चिंता करने से आपको बचना चाहिए। नए लोगों से मुलाकात के नए अवसर मिलेंगे। नई मित्रता इस दिन काम आएगी। आपकी नई जान पहचान बनेगी और मान सम्मान में वृद्धि होगी। सेहत अच्छी रहेगी। खाने पीने का थोड़ा ख्याल दिन के समय में रखना होगा। इस दिन शिक्षा में लाभ की स्थिति बनी हुई है। प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव देखे जाएंगे। वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। संतान पक्ष से भी सुख की प्राप्ति होगी। प्राइवेट नौकरी में अत्यधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। गवर्नमेंट जॉब करने वालों की भागदौड़ भी इस दिन बढ़ते हुए दिखाई देगी, लेकिन मान सम्मान में इजाफा होगा। व्यापार कारोबार की स्थिति बेहतर रहेगी। शेयर सट्टे लॉटरी में दिन के समय में रिस्क नहीं लेने चाहिए। इस दिन आपके लिए शुभ रंग हरा, शुभ अंक पाँच होगा। उपाय के तौर पर ओम गण गणपताय नमः मंत्र का जाप इस दिन करना चाहिए। दिन आपके लिए अति उत्तम साबित होगा। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।